जानेल विडियो को टॉप है कि अब अब तो फोग को बहुत प्रोब्लम होती है आपने प्रोब्लम कभी करें फेश की होकी जब बारिश के मौसं में यह थंडी मोसं में प्रोब्लम आपको फेज करनी पड़ती है तो उसका सिंपल सा इलाज है हम आज वह आपको बताएंगे वह कैसे करते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो यह दिखिए मेरे यह मीरियर पर देखिए कितनी फॉक जमी हुई है आपको दिख सका है सब दुंदला दुंदला द अधकर देखिए अधकर एकनी क्लीअ वीजी बलीटी नहीं है आपको यह साप करने के लिए आपको आत बात माट नहीं लगा ना दिखें में लगा अंत यहां पर बाद में निशान हो जाएंगे यह पानी से हो जाता है तो तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं तो सबसे पहले आप करना कुछ नहीं होता है इसलिए क्योंकि आपका बाहर का टेंपरेचर वह बहुत ठंडा होता है और अंदर का टेंपरेचर जो आपकी हास्वास है वह आप oxygen लेते और carbon dioxide छोड़ते वह गरम हो दो बाहर के यहां ठंडी होने से अंदर के अवाँ गरम होने से यह मिर्र पे जो है फोक जम जाती है तो इसके लिए हम सबसे पहले आपको करना कुछ नहीं अपना AC वैंट्स ओन करना है दीखिए यह कंट्रोल से इसी के तो कम है सिल्प यह वाले के लिए हमें ना यह जो उ गाड़ी अपनी चार्च स्टाट कर लेता हूं अब तो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो चुकिया तो हमें देखिए फोक जमी हुई ना इसके क्लियर नहीं दिख रहा है यह दिखिए है अभी आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा देखिए अब मैं एसी वेंट सोन कता हूं देखिए पहले हमें इसी स्टार्ट कर लेनी है यह सी हमने स्टार्ट की अब दो पर रखिए अपना यह देखिए हो गए ना क्लियर कि यह में साइड वाले करता हूं देखिए यह थोड़ी थोड़ी फोग जमी हुए में उस साइड पर करता हूं हमारा यह देक इस तरफ कर लेता हूं कि दिखिए पूरी तरह से क्लीन हो गया देखिए यह दिख रहा है बाहर का पानी है कि देखिए जब यह क्लियर हो जाएज आप यह से बन कर दीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं है कि देखिए सारे मेरे पांच कुछ जानकारी थी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक शिक में कमेंट कर दीजिए क्या अच्छी लगी और अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए चैनल को सब्स्क्राइब कर दिए मिलते है इसकी नेक्स रडियो में तब तक क्लिए झाल झाल